आज की बात करता हूं तो मेरे एक प्रहास को भी में आज आपको शैर करना चाहता हूं पिछले कुछ समय से भारत में कोई भी जब विदेशी महमान आते हैं राश्टा देश भारत आते हैं तो मेरी कोशिश रहती है कि भोजन में भारत के मिलेट्स यहने मोटे आनाज से बनी हुई डिसेज बनवाओं और अनुभव यह आया है इन महानुभाओं को यह डिसेज बहुत पसंद आती है और हमारे मोटे आनाज के समझ में मिलेट्स के समझ में काफी कुछ जानकारिया एकत्र करने का वो प्रयाज भी करते हैं मिलेट्स, मोटे अनाज, प्राचीन कार्चरी हमारे एगरिकल्चर, कल्चर और सिविलाइसर्स का हिस्सा रहे हैं हमारे वेदों में मिलेट्स का उल्लेख मिलता है और इसी तरह पुरान नुरू और तोलकपी अब मैं भी इसके बारे में बताया गया है आप देश के किसी भी हिस्से में जाएं आपको वहाँ लोगों के खानपान में अलग-अलग तरह के मिलेट्स जरूर देखने को मिलेंगी हमारी संस्कृति की तरह मिलेट्स में भी बहुत विवित्ता हैं पाई जाती हैं ज्वार, बाजरा, रागी, सावा, कंगनी, चीना, कोदो, कुटकी, कुट्टू ये सब मिलेट्स ही तो है भारत विश्व में मिलेट्स का सबसे बड़ा उत्पादक देश हैं इसलिए इस पहल को सफल बनाने की बड़ी जिम्मेदारी भी हम भारत वास्यों के कंदे पर ही हैं हम सब को मिलकर इसे जन अंदोलन बनाना है और देश के लोगों में मिलेट्स के प्रती जागुर्टा भी बढ़ानी है और साथ क्यों आप तो भली बात ही जानते हैं मिलेट्स किसानों के लिए भी फाइदे मंद है और वो भी खास करके छोटे किसानों को दरसल बहुती कम समय में फसल तयार हो जाती है और इसमें ज़्यादा पानी की आवश्रक्ता भी नहीं होती है हमारे छोटे किसानों के लिए तो मिलेट्स विशे इस रुप से लापकरी है मिलेट्स के भूसे को बहतरिन चारा भी मना जाता है आजकल युवापीडी, हेल्दी लिविंग और इटिंग को लेकर बहुत फोकस है इस हिसाब से भी देखें तो मिलेट्स में भरपुर्प्रोटेन, फाइबर और मिल्रन्स मोजुद होते हैं कोई लोग तो इसे सूपर फुड भी बोलते हैं मिलेट्स से एक नहीं अनेक लाप है ओवेसिटी को कम करने के साथ ही दायवेटीज, हाइपरटेंशन और हार्ट लिडर डिसिस की खत्रे को भी कम करते हैं इसके साथ ही ये पेट और लिवर की बिमारियों से बचाओं में भी मत्दगार है थोड़ी देर पहले ही हमने कूपोशन के बारे में बात की है कूपोशन से लड़ने में भी मिलेट्स काफी लाबदायक हैं क्योंकि ये प्रोटीन के साथ साथ एनर्जी से भी भरे होते हैं देश में आज मिलेट्स को बढ़ावा देने के लिए काफी कुछ किया जा रहा है इससे जुड़ी रिसर्च और इनोवेशन पर फोकस करने के साथ ही एप्पी उसको प्रोसाइद किया जा रहा है ताकि उत्पादन बढ़ाया जा सके मेरा आपने किसान भाई मेहनों से यही आग रहे हैं कि मिलेट्स यानि मोटे अनाज को अधीक से अधीक अपनाएं और इसका फाइदा उठाएं मुझे देखकर काफी अच्छा लगता है कि आज कई ऐसे स्टार्टस उभर रहे हैं जो मिलेट्स पर काम कर रहे हैं इन में से कुछ मिलेट कूकीज बना रहे हैं तो कुछ मिलेट्स पैनकेक्स और डोसा भी बना रहे हैं वहीं कुछ ऐसे हैं जो मिलेट एनरजी बार्स और मिलेट ब्रेकफास्ट तयार कर रहे हैं मैं इस खेत्र में काम करने वाले सभी लोगों को बहुत बहुत सुबकामनाई देता हूँ तयोहारों के इस मौसम में हम लोग अधिकतर पकवानों में भी मिलेट्स का उप्योग करते हैं आप अपने घरों में बने ऐसे पकवानों की तस्वेरे सोशल मीडिया पर जरूर शेयर करें ताकि लोगों के बीच मिलेट्स को लेकर जागरुकता बढ़ाने में मदद मिले मेरे पहरे देशवासियों अभी कुछ दिन पहले मैंने अरुनाचल प्रदेश के सियांग जिले में जोर सिंग गाउं की एक खबर देखी ये खबर एक ऐसे बड़लाव के बारे में थी जिसका इंतजार इस गाउं के लोगों को कई वर्सों से था दरसल जोर सिंग गाउं में इसी महने स्वतंतरता दिवस के दिन से 4G इंटरनेट की सेवाई शुरू हो गई है जैसे पहले कभी गाउं में बिजली पहुँचने पर लोग खुश होते थे अब नए भारत में बैसी ही खुशी 4G पहुँचने पर होती है अरुनाचल और नौर्सिश के दूर सुदूर इलाकों में 4G के तोर पर एक नया सुर्यवदय हुआ है इंटरनेट कनेक्टिविटी एक नया सवेरा लेकर आई है जो सुविधाय कभी सिर्फ बड़े शहरों में होती थी वो डिजिटल इंडिया ने गाउं गाउं में पहुचा दी है इस वज़े से देश में नए डिजिटल एंटर्परिनर पैदा हो रहे है राजस्तान के अजमेर जिले के सेठा सी रावज जी दरजी ओनलाइन इस्टोर चलाते हैं आप सोचेंगे ये क्या काम हुआ दरजी ओनलाइन